नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में वीवो Y31 2021 वर्सस समसंग गैलेक्सी F62 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंज की बात करें तो वीवो Y31 2021 में 6.45 इंच जबकी गैलेक्सी F62 में 6.45 इंच की लेंज मिलती है जोकी सेम जैसी ही है विद की बात करें तो वीवो Y31 2021 में 2.96 इंच जबकी गैलेक्सी F62 में 3 इंच की विद्ध मिलती है बात करें थिकनेस की तो वीवो Y31 2021 में 0.33 इंच जबकी गैलेक्सी F62 में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी वीवो Y31 2021 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, Vivo Y31 2021 में 188 ग्राम्स जबकि Galaxy F62 में 218 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकि Vivo Y31 2021 से ज्यादा है तो चलिए अब हम दिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, Vivo Y31 2021 में IPS LCD जबकि Galaxy F62 में Super AMOLED Plus की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियों दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियों नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Vivo Y31 2021 में 6.58 इंचर्स जबकि Galaxy F62 में 6.7 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेशियों, Vivo Y31 2021 में 1080 by 2400 इंचर्स जबकि Galaxy F62 में 86.6 इंचर्स जबकि Galaxy F62 में 86.6 इंचर्स मिलता है Galaxy F62 में 393 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो Vivo Y31 2021 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Depth Camera, Macro Camera देखने को मिलता है और Galaxy F62 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera, depth camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करे video camera की तो Vivo Y31 2021 में 8 different type के features मिल जाते हैं और Galaxy F62 की बात करे तो उसमें 9 different type के features मिल जाते हैं अब बात करे front camera यानि की selfie camera की तो दोनों phone में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करे तो Vivo Y31 2021 में Adreno 610 जबकि Galaxy F62 में Mali G76 MP12 मिलता है चिप सेट की बात करे तो Vivo Y31 2021 में Qualcomm Snapdragon 662 और Galaxy F62 में Samsung Exynos 9 Octon 9825 मिलता है बात करे RAM की तो Vivo Y31 2021 में 6 GB जबकि Galaxy F62 में 8 GB मिल जाती है बात करे internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही 128 GB मिलती है expandable memory दोनों phone में up to 1 TB है operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है battery Vivo Y31 2021 में 5000 mAh जबकि Galaxy F62 में 7000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करे तो Vivo Y31 2021 में 2 colors जबकि Galaxy F62 में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करे price की तो Vivo Y31 2021 की 16,490 रूपीज जबकि Galaxy F62 की 18,499 रूपीज प्राइस है जो की Vivo Y31 2021 से ज्यादा है दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Vivo Y31 2021 में 4 फायदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करे Samsung Galaxy F62 की तो उसमें 8 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फायदली बात करे है result की तो डिस्प्ले में Galaxy F62 आगे है में कामरा में Galaxy F62 आगे है फ्रंट सेलफी कामरा में Galaxy F62 आगे है परफॉर्मेंस में Galaxy F62 आगे है इंटर्नल मेमरी में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपुटिटर फोन की बात करें तो उसमें शाउमी रेड्मी नोट 10 प्रो है जो की 17,857 रुपे में मिलता है दुसरा रियल्मी 7 है जो की 14,999 रुपे में मिलता है तीसरा वीवो वाई 51 2020 है जो की 17,990 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉंपुटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवो वाई 5AK है जो की 16,790 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना